दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal। आपने नोटिस किया होगा आपके दोस्तों में, परिवार में एक ना खास तरह के प्राणी होते हैं जिनके हिसाब से दुनिया में जो कुछ भी घटित हो रहा है वो केवल और केवल उनके लिए और उनसे जुड़ा हुआ है। खुद से प्यार करना अच्छा है, लेकिन खुद के लिए इतना पागलपन भी ठीक नहीं कि आप खुद को ही खुदा समझ लें। इसी खुदाई में इस बार kangana ranaut ने किसी और से नहीं, सीधे भिड़ंत ले लिया। किससे? amitabh bachchan से। वो amitabh bachchan जो उम्र और एक्सपीरियंस दोनों में kangana से दुगने हैं, उन्हें kangana ने खरी खोटी सुना दी। पिछले कई सालों से फ्लॉप फिल्मों का रिकॉर्ड बनाने के बाद kangana ranaut ने आखिरकार इंदिरा गांधी पर इमरजेंसी नाम की एक फिल्म बनाने का बीड़ा खुद उठाया अपने कंधों में। इस फिल्म की लीड एक्टर भी वो खुद हैं, डायरेक्टर भी वो खुद हैं और फिल्म भी उनके प्रोडक्शन हाउस के अंतर्गत बन रही है। खुद kangana मान चुकी हैं कि उन्होंने इस फिल्म के लिए अपनी संपत्ति तक गिरवी रख दी है। लेकिन अब जब इस फिल्म की रिलीज नजदीक आई है तो kangana amitabh bachchan पर आगबबूला हो गई है। दरअसल kangana की फिल्म इमरजेंसी 20 अक्टूबर 2023 को रिलीज होनी तय थी, लेकिन इसी बीच amitabh bachchan और Tiger Shroff ने अपनी अपकमिंग फिल्म Ganpat की रिलीज डेट का भी ऐलान कर दिया, जो कि 20 अक्टूबर ही है, यानी कि kangana की फिल्म इमरजेंसी से ये फिल्म क्लैश कर रही है, दोनों एक ही दिन रिलीज होंगी। इस बात पर kangana ने amitabh bachchan की फिल्म पर भड़ास निकालते हुए ट्वीट्स की झड़ी लगाते हुए कह दिया, जब मैं इमरजेंसी के लिए रिलीज डेट तलाश रही थी तो मैंने देखा इस साल फिल्म कैलेंडर काफी हद तक खाली था, शायद हिंदी इंडस्ट्री को लगे झटकों के कारण। मेरे पोस्ट प्रोडक्शन और टाइमलाइन के आधार पर मैंने 20 अक्टूबर तय किया। एक हफ्ते में टी सीरीज के मालिक भूषण कुमार ने 20 अक्टूबर के लिए अपनी फिल्म अनाउंस कर दी। पूरा अक्टूबर खाली है, नवंबर, दिसंबर, यहां तक कि सितंबर भी खाली है। लेकिन आज amitabh bachchan और Tiger Shroff ने अपने प्रोजेक्ट को 20 अक्टूबर के लिए अनाउंस कर दिया। लगता है पैनिक मीटिंग्स हो रही हैं बॉलीवुड माफिया गैंग में। अब मैं इमरजेंसी की रिलीज डेट ट्रेलर के साथ एक महीने पहले अनाउंस करूंगी। जब सारा साल फ्री है तो क्लैश की जरूरत क्या है भाई? इतनी बुरी हालत है इंडस्ट्री की, फिर भी इतनी दुर्बुद्धि। क्या खाते हो यार तुम सब, इतने आत्मविनाशकारी कैसे हो? दूसरों का पता नहीं, मैं जानना चाहती हूँ कि आखिर kangana क्या खाती हैं भाई? उन्हें क्यों लगता है कि पूरी दुनिया में जो कुछ हो रहा है बस उनके खिलाफ, उनको केंद्र में रख के हो रहा है? पूरी दुनिया उनके खिलाफ साजिश रच रही है, उनको उनके दिमाग में गलतफहमी किसने डाली है? अभी कुछ दिन पहले याद कीजिए, बेचारे पेपराजी जो फोटोज क्लिक करते हैं ना सेलिब्रिटीज की, उनकी पिक्चर्स क्लिक करने पहुंच गए kangana की, तो वो भड़क गई उन पर, कह दिया कि आलिया और रणवीर सिंह ने उनकी जासूसी करवाने के लिए पेपराजी को भेजा है। और अब बहन को लगता है कि उनकी फिल्म को नुकसान पहुंचाने के लिए amitabh bachchan ने अपनी फिल्म की रिलीज डेट वही रख दी जो उनकी फिल्म की थी। ऐसे तो पिछले साल अक्षय कुमार की रक्षाबंधन और आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा भी क्लैश हुई थी, तो मतलब दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ साजिश की थी क्या? ये तो होता है बड़ी फिल्मों के साथ भाई। अगर kangana को अपनी फिल्म पर भरोसा है कि उन्होंने अच्छी फिल्म बनाई है तो उन्हें क्या डर किसी भी क्लैश से? इनफैक्ट ऐसा क्लैश तो होना चाहिए, यही तो होता है हेल्दी कंपटीशन। या फिर kangana को कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के इर्द गिर्द जीने में मजा आने लगा है, उन्हें अच्छा लगने लगा है, वो एंजॉय करने लगी है ये सब। comment बॉक्स में जरूर लिखिए, चैनल को ज्वाइन भी कीजिए दोस्तों और सब्सक्राइब भी।